उजय चाहिए वेलकम बैक टू अनेंदर वीडियो फैरली इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं राडमी नोट 10 प्रो के बारे में अब यहां पे रैडमी नोट 10 प्रो जो की इंडिया के अंदर बहुत ज्यादा हाइप क्रेट कर चुका है कि Redmi Note 10 Pro जो कि कैसा smartphone होने वाला है कैसा specs के साथ आने वाला है और क्या pricing set होने वाला इस phone का इंडिया के अंदर तो यारे यहाँ पर बहुत सारे questions है और सभी questions का मैं answer इस video के अंदर देने वाला हूँ that's why आप इस video को पूरा end तक देखिए और video reality में बहुत ज़्यादा interesting होने वाला है और Redmi Note 10 Pro जो कि एक 5G smartphone होने वाला वो भी mid range के pricing में है अगर आप लोग इस video को थोड़ा से भी miss करते हो तो बहुत सारे information जो की आप miss कर जाओगे that's why आप इस video को पूरा end तक देखिए और video reality में बहुत ज़्यादा interesting होने वाला है तो श्टार्ट करते हैं इस video को without wasting any more time let's jump into the video डिस्प्ले concept के बारे में बात करते हैं 6.7 inch का डिस्प्लेज फोन के अंदर देखने को मिलेगा Full HD Plus के resolution के साथ आने वाला है डिस्प्लेज के अंदर Super AMOLED का पैनल और 120 Hz का refresh rate देखने को मिलेगा डिस्प्लेज इस बार हम लोगो एक full view डिस्प्लेज मिलने वाला है जहाँ पे कहीं भी cutout नहीं होगा ना इस phone के अंदर center punch hole ना इस side punch hole, ना इस dual punch hole इस phone के अंदर हम लोगो punch hole cutout तो मिलेगा ही नहीं इस बार इस phone के अंदर second generation का एक pop up selfie camera देखने को मिलेगा pop up selfie camera भी बहुत fast होने वाला है और in display fingerprint scanner इस phone के अंदर देखने को मिलेगा performance के वारे में बात करते हैं तो snapdragon 760 8G का chipset इस phone के अंदर देखने को मिलेगा अब यह chipset snapdragon के तरब से latest chipset है जो के latest में ही announcement किया गया है chipset 2.7 GHz पे clock है और यह chipset dual 5G connectivity को support करता है तो reality में यह chipset बहुत अच्छा chipset होने वाला है और gaming के लिए तो no doubt आप इस phone के अंदर बहुत अच्छा से gaming कर सकते हो LPDDR 4X RAM, UFS 3.0 storage और यह phone Android 11 के साथ आने वाला है जहाँ आपे Mewad 12 का support इस phone के अंदर देखनी को मिलेगा camera के बारे में बात करते हैं तो panter rear camera setup इस phone के अंदर देखनी को मिलेगा जहाँ आपे primary camera मिलने वाला है 108 megapixel का 108 megapixel का latest primary camera इस phone के अंदर देखनी को मिलेगा followed by 20 megapixel ultra wide angle lens followed by 16 megapixel telephoto lens followed by 5 megapixel depth sensor followed by 2 megapixel micro sensor बात करते हैं front facing camera के बारे में front में देखनी को मिलेगा 44 megapixel का AI pop-up selfie camera front में भी हम लोगों को latest pop-up selfie camera इस phone के अंदर देखनी को मिल रहा है battery और charging के बारे में बात करते हैं 5500 mAh का battery इस phone के अंदर देखनी को मिलेगा तो battery हम लोगों को इस phone के अंदर बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है चार्जिंग के लिए 55-8 का एक फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा जो कि एक Qualcomm Quick Charging होने वाला है और हम लोगों को साथ इस फोन के अंदर Wireless Charger का भी सपोर्ट देखने को मिल सकता है 3.5 mm का उडियो जैक और Type-C पोर्ट इस फोन के अंदर देखने को मिलेगा प्राइसिंग के वारे में बात करते हैं Redmi Note 10 Pro का प्राइसिंग होने वाला है 15-20,000 रुपे के रेंज में 15,000 से 20,000 रुपीस के रेंज में तो प्राइसिंग इस फोन का almost confirm है और प्राइसिंग भी हम लोग को बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है Mid-range के प्राइसिंग में Redmi Note 10 Pro जोकी best पेस्ट स्मार्टफोन होने वाला है और Mid-range के प्राइसिंग में Redmi Note 10 Pro जोकी बहुत अच्छा specs offer कर रहा है that's why अगर आप लोग Redmi Note 10 Pro के लिए wait करना जाते हैं तो wait कर सकते हैं क्योंकि यार बहुत अच्छा स्मार्टफोन होने वाला है और Redmi Note 10 Pro जोकि एक 5G स्मार्टफोन होने वाला है जिसके अंदर हम लोगों को latest चिपशट देखने को मिलेगा वो भी मेट रंच के pricing में that's it in this video hope करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो interesting लगा है अगर आप लोगों को ये वीडियो interesting लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए share कर दीजिए makes your channel पर अगर नए है तो channel को अभी subscribe कर लिजिए पास वाले bell notification को enable कर लिजिए और comment करके मुरे को जरूर बताईए best part of this video तो मैं मिलता हूँ मेरे next video में